Good evening friends. CONSCIOUS SLEEP की के टॉक का आज तीसरा और अंतिम आ, हम रीडिंग करेंगे। और इसके अंदर आगे हमने बहुत अच्छी अच्छी बातें हमने देखी है। एक तो सबसे इम्पोर्टेंट जो हमने देखा कि ओम सत्यम परम धीमहि का सुबह शाम हमें पाँच पाँच मिनट उसको रिपीट करना है और अपने, अपना जो डिवाइन फ्रेगमेंट है, आत्म तत्व है, उसके साथ जुड़ने का प्रयत्न करना है और इससे काफ़ी हेल्प मिलेगी, ऐसा तावरिया साहब का खास कहना है। तो ये आप ज़रूर करिएगा। दूसरी बात, हमने ड्रीम के बारे में काफ़ी कुछ देखा था, क्योंकि नॉर्मल ड्रीम्स और ये जो CONSCIOUS SLEEP के अंदर जो ड्रीम्स आते हैं वो अलग होते हैं और उसकी एक क्या खास एक विशिष्टता है वो भी हमने देखी है। और तीसरी बात ये थी कि भाई उस दौरान एक जागृति बनी रहे, तो बेहोशी के अंदर हम ड्रीम में जैसे नॉर्मल ड्रीम में होते इस तरह नहीं, पर इसमें एक, एक आई जो है वो डेवलप होता है और एक दृष्टा या देखने वाला है जो एक अनुभव कर रहा है कि मैं सोया हुआ हूँ, ये शरीर सोया, सोया हुआ है और मैं जागृत हूँ। तो इस तरह जो है वो शरीर जागृत रहता है और अनुभव करता है। और उसके पहले हमने दो बात देखी थी, एक थी स्लीप पैरालिसिस और दूसरी रेम स्लीप। तो स्लीप पैरालिसिस और रेम स्लीप दोनों का एक बहुत संबंध है, दोनों एक साथ जुड़े हुए हैं। इसीलिए तावरिया जी कहते हैं कि whenever you experience sleep paralysis you are on the threshold, threshold of REM sleep. तो जब स्लीप पैरालिसिस शुरुआत में जैसे हमने प्रोसेस पूरी देखी और धीरे धीरे करके हम स्लीप पैरालिसिस में आ गए, पूरा शरीर जैसे कि एक पैरालिटिक अवस्था के अंदर आ गया, हिल डुल नहीं रहा, एकदम स्टेडी है। और इस उसके बाद में रेम स्लीप चालू होती है। ये थ्रेशोल्ड है, उसके एक उम्र पर हम आ गए हैं, यहाँ से हम हमारा एक एंट्री हो सकती है रेम स्लीप के अंदर। तो sleep paralysis leads to REM sleep. और उसके बाद में रेम स्लीप में हमने देखा कि रेम स्लीप के अंदर ज़्यादातर ड्रीम्स आते हैं, क्योंकि उसके बाद में जो डीप स्लीप आती है जिसको डेल्टा स्लीप कहते हैं, डेल्टा स्लीप में तो शायद ही ड्रीम्स आते हैं, नहीं आते हैं ज़्यादातर तो कभी कभार आता है तो। और आता है तो भी वो याद भी नहीं रहेगा। पर रेम स्लीप जो है, उसके अंदर हमें ज़्यादातर स्वप्न आते हैं और उस दौरान हमें कॉन्शियस रहने का प्रयत्न करना है। अब रेम स्लीप के क्या लक्षण है? तो आ, कहते हैं कि भाई एक पहली बात यह कि during REM sleep your eyes move around rapidly in a range of direction but don't send any visual information to the brain. तो वो आँख का अंदर की आँख की जो पुतली है वो अंदर हिलती है और चारों ओर हिलती है पर उसकी कोई इफ़ेक्ट ब्रेन तक नहीं जाती है। मानो कि किसी की आँख खुली भी है वैसे तो आँख जो नॉर्मली बंद रहती है तो ब्रेन तक इंफॉर्मेशन जाने का सवाल नहीं है, पर नॉर्मल कोर्स के अंदर भी किसी की आँख खुली है और ये स्थिति होती है तो इंफॉर्मेशन ब्रेन तक नहीं जाती है। जो कुछ देख रहा है वो देख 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 देखना ही नहीं होता है। उस दौरान जो पर जो एक इफ़ेक्ट आती है ये पुतली के ऊपर, पर उसके कोई अंदर information nervous through nervous system through जाती नहीं है। तो एक लक्षण ये है उसका। This doesn't happen during non REM sleep. तो ये नॉन रेम स्लीप के अंदर ये जो आँख की पुतली है इस तरह हिलती नहीं है। First comes non REM non REM sleep followed by a shorter period of REM sleep. Dreams typically happen during REM sleep. तो पहले नॉन रेम स्लीप आती है कि भाई हम जब सोते हैं तो नॉन रेम स्लीप होती है, उसमें ये कोई आँख की गतिविधि नहीं होती है और अभी स्वप्न भी इतने डेवलप नहीं होते हैं। फिर धीरे धीरे करके थोड़ी देर के बाद में रेम स्लीप चालू होती है, स्वप्न चालू होते हैं और जो स्वप्न होते हैं वो टिपिकल इसके अंदर होते हैं रेम स्लीप के अंदर। और जब हम रात को सोते हैं उसे एक या डेढ़ घंटे के बाद ये रेम स्लीप हमारी शुरू होती है और उसके अंदर हमें विविध प्रकार के स्वप्न आते हैं। ये नॉर्मल कोर्स में भी, रात में भी, और जब CONSCIOUS SLEEP करते हैं तो उसके दौरान भी। In REM your brain activity increases, your eyes dart around quickly and pulse, BP and breathing speed up. अब देखो नॉर्मल कोर्स में तो भाई आदमी आराम कर रहा है तो उसका बीपी कम होना चाहिए, उसकी पल्स भी नॉर्मल होनी चाहिए, पर यहाँ उल्टा है क्योंकि अभी ब्रेन की एक्टिविटी बढ़ जाती है। रेम रेम की जब स्थिति बनती है, रेम स्लीप आती है, मतलब जब स्वप्न निर्माण होते हैं तो ब्रेन थोड़ा उसमें पार्शियली एक्टिव होता है और वो एक्टिव होता है इसलिए नॉर्मल स्लीप के बदले में इसमें थोड़ा बीपी, थोड़ा ब्रीदिंग और ये जो है पल्स, ये सब थोड़ा बढ़ने लगते हैं। और इसका इन लोगों ने सब ये भी किया, एक्सपेरिमेंट किए, तो जो ईईजी जो है इसमें ब्रेन वेव जिसमें से निकलते हैं, तो ईईजी में उन लोगों ने देखा कि नॉर्मल कोर्स में जो बीटा जो वेव्स है तो बीटा वेव्स के अंदर हमारे ब्रेन की एक्टिविटी ज़्यादा होती है। तो उसी तरह ऐसे ही रैम के अंदर भी उन लोगों ने पाया कि जब रैम स्लीप होती है तो बेटा वेव बेटा वेव तर की तरह उसमें भी रैम ये जो है ब्रेन वेव की एक्टिविटी बढ़ जाती है। उसका जो ग्राफ ग्राफ्स होता है वो ग्राफ्स ऊपर नीचे होने लगता है। डीप स्लीप में ये सब नहीं होता है, डेल्टा स्लीप में कुछ नहीं होता है, एकदम शांत अवस्था होती है। पर बीटा स्लीप बीटा की कंडीशन में और रैम स्लीप के अंदर ये थोड़ी समानता उन लोगों ने ये एक्सपेरिमेंट के अंदर पाई है। और इसीलिए ये रैम स्लीप का होना बहुत ज़रूरी है। नॉर्मल कोर्स में भी व्यक्ति के अंदर ये रैम स्लीप और मानो कि स्वप्न की स्थिति बननी ज़रूरी है। और कहते हैं कि अगर नहीं होते तो रैम स्लीप जिनको नहीं आती उनके अंदर दुष्परिणाम उसके आते हैं, जैसे कि obesity, type two diabetes, depression, cardiac cardiac vascular and cancer. तो इतने प्रकार के रोग भी अगर लंबे समय तक रैम की रैम स्लीप नहीं आती है कोई व्यक्ति के अंदर तो इतने सारे या इनमें से कोई डिसीज हो सकता है। मतलब कहने का कि एक अच्छी निद्रा निद्रा की क्वालिटी जो है वो लाइफ के अंदर बहुत ज़रूरी है। नॉर्मल कोर्स के अंदर अच्छी निद्रा का होना बहुत ज़रूरी है। और इसीलिए हम हमारे पास तो थ्री एस आर बी भी है, थ्री एस आर बी करते करते सो जाते हैं तो एक अच्छी सी नींद हमें आ सकती है। और इसके अंदर जो जब रैम स्लीप आएगी तो उसके अंदर जो स्वप्न निर्माण होते हैं, स्वप्न का एक दूसरा बेनिफिट ये है कि स्वप्न एक प्रकार का कैथारसिस का काम करता है। कैथारसिस मतलब जो दबी हुई भावनाएँ हैं वो वहाँ व्यक्त होती है, एक लिबर्टी है वहाँ। जो हम नॉर्मल कोर्स में हम आ, आ, कुछ विचार नहीं कर सकते हैं या कुछ एक्टिविटी नहीं कर सकते हैं, तो कुछ संस्कारों का भी एक असर होता है, एक सोसाइटी का, समाज का भी असर होता है। पर ये सब चीज़ें जो है वो ड्रीम के अंदर निकल जाती है। वहाँ ना कोई सोसाइटी का प्रेशर है, ना कोई संस्कारों का दबान है। वहाँ जो डीप रूटेड जो इच्छा है वो उभर के आती है। और कई बार हमें हमें हम देखते हैं कि हमारे सपने ऐसे ऐसे आते हैं कि हमें अचरज होता है, अरे ये क्या मेरे सपने में आ गया। तो ऐसा हमें कई बार अचरज भी होता है। पर एक एक रूप में ये ज़रूर भी है कि जो वो डीप डाउन जो इच्छाएँ पड़ी है तो कम से कम थोड़ी स्लीप के अंदर थोड़ा उसको सेटिस्फेक्शन मिलता है और आदमी थोड़ा हल्का हो जाता है। तो ये प्रकृति का एक एक प्रकार का एक आयोजन है कि जिसके अंदर हमारा थोड़ा फिर से बैलेंस बन जाता है। इसीलिए ये स्वप्न जरूरी है। अब हम जो बात कर रहे हैं CONSCIOUS SLEEP की, तो ये तो इसमें और इसमें फ़र्क तो क्या है फर्क इतना है कि उसके अंदर जो ये स्वप्न नॉर्मल कोर्स में बेहोशी में चल रहा है, जिसकी कोई नोट नहीं ले रहा है, जिसके किसी को पता नहीं है कि भाई हमारे अंदर ये स्वप्न चल रहा है, कोई देखने वाला नहीं है। पर CONSCIOUS SLEEP के अंदर इतना ही है कि शरीर सोया हुआ है और फिर भी मैं जागृत हूँ। एक मैं अंदर एक जो है वो अपना जो बीइंग है, अपनी एक आइडेंटिटी है, वो वहाँ बनी रहती है और वो जो है उसको वो सब नोट करता है, कैसे सपना है वो भी वो जानता है। और इसीलिए कहते हैं ना हम कि भाई स्वप्न के बाद में एक नोट बनाओ और हमेशा उठने के बाद तुरंत लिख लो एक डायरी के अंदर कि भाई आज मुझे इस इस प्रकार के स्वप्न आए, तो वो आगे जाके बहुत ये स्टडी काम में आएगी। तो इस तरह ये पूरा पूरे जो ये है CONSCIOUS SLEEP के अंदर हमारी जागृति बनी रहे, यही एक इसका पर्पज़ है और इसी को ही हम CONSCIOUS SLEEP कहते हैं। अब लास्ट टाइम हमने जो देखा था उसमें एक आ, सूत्र इसके ऊपर है, क्योंकि एक उसमें एक भी, और भी बात आती है कि जो प्योर नॉलेज है वो हमें ड्रीम के अंदर ही मिलता है। जब जागृति के साथ ड्रीम चलते हैं तो जो ज्ञान है वो अंदर से ही मिलता है, फिर कभी किसी के पास सीखने की और कुछ पढ़ पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है, ज्ञान अंदर से ही आना चालू हो जाता है, जिसको Tavaria ji प्योर नोइंग कहते हैं। तो प्योर नोइंग जो होता है उसके अंदर ज्ञान आता है और वो ज्ञान के ऊपर मेडिटेशन करना पड़ता है, तब वो ज्ञान खुलता है, उसके अंदर से समझ क्रिएट होती है। तो उसका एक सूत्र योग सूत्र के अंदर है जो लास्ट टाइम हमने देखा था, फिर से देखते हैं। ये सूत्र ये है कि peace into bracket steadiness of the chitta, the thinking instrument, can be reach through meditation on the knowledge which dreams bring. तो जो ड्रीम्स के अंदर जो हमारे जो नॉलेज आता है इसके ऊपर फिर मेडिटेशन करना पड़ता है और वो मेडिटेशन के बाद में वो नॉलेज का एक एक, एक खुलता है, उसके अंदर से अंडरस्टैंडिंग बनती है और उसके अंदर से हमें जो जो रियल नॉलेज जो है वो प्राप्त होता है। और वो कोई भी प्रकार का नॉलेज हो सकता है, क्योंकि प्रकृति के जो गहरे नियम हैं वो भी कभी कभी इस नॉलेज के अंदर खुलते हैं। मैं कौन हूँ इसके, या फिर पूरा ब्रह्मांड सृष्टि क्या है, ये अलग अलग वर्ल्ड क्या है, एस्ट्रल वर्ल्ड और दूसरा वर्ल्ड, ये जो अलग अलग वर्ल्ड है, क्योंकि जो ये जो स्वप्न आते हैं वो एस्ट्रल वर्ल्ड के आते हैं। जब रियल CONSCIOUS SLEEP चालू होती है तो उसमें एस्ट्रल वर्ल्ड के स्वप्न आते हैं, जो हमने लास्ट टाइम भी देखा था। और यहाँ भी फिर ये बताते हैं कि भाई वो नॉर्मल स्वप्न नहीं होते हैं, क्योंकि यहाँ आगे लिखते हैं this dreams are concerned only with whatever that happens at the perineum area in sleep.
मतलब कि जो ड्रीम आ रहा है उसका कुछ संबंध पेरेनियम एरिया से है, और हम जानते हैं कि पेरेनियम एरिया का संबंध एस्ट्रल बॉडी के साथ में भी है। तो एस्ट्रल वर्ल्ड और एस्ट्रल बॉडी जो है वो कनेक्ट होता है। तो यहाँ जो ड्रीम्स आएँगे वो ड्रीम्स अलग प्रकार के होंगे, एस्ट्रल वर्ल्ड के कनेक्टेड होंगे। नॉर्मल ड्रीम्स के अंदर ऐसा जरूरी नहीं है। नॉर्मल वो ड्रीम्स तो हमें जो दिनचर्या के या कुछ दबी हुई इच्छाओं के ऐसे ही ड्रीम्स आते हैं। बाकी ये जो यहाँ ड्रीम्स कुछ आएँगे उसकी क्वालिटी अलग होगी, क्योंकि वो पेरेनियम एरिया से कुछ कनेक्ट होकर आते हैं। और फिर इसके ऊपर मेडिटेशन करके फिर वो नॉलेज को हम ज़्यादा बढ़ावा दे सकते हैं। Let us read the exposition. अब ये सूत्र का एक्सपोजिशन बताते हैं। At this advance stage dreams have quite a different meaning. अब यहाँ जो ड्रीम शब्द जो है या ड्रीम्स जो आते हैं उसका कोई मतलब ही अलग है। वो कोई कुछ कुछ पर्पसफुल वो ड्रीम्स होते हैं, क्योंकि उसके अंदर नॉलेज छुपा हुआ है। Dreaming normally is image seen when asleep, hence during hence dreaming during the day is called day dreaming. तो रात के अंदर जो आ, हम सोते हैं तो ड्रीम के अंदर क्या देखते हैं? इमेजेस देखते हैं। कुछ अलग अलग प्रकार की छाया प्रतिछाया हमारे ड्रीम के अंदर आती है और वो उसकी मूवमेंट होती है, बातचीत भी अंदर ड्रीम में हो सकती है, सब कुछ होता है। और डे टाइम के अंदर भी हम एक प्रकार का ड्रीम ही देखते हैं, क्योंकि उसके अंदर भी हमारे अंदर एक एक इमेजेस चालू रहती है। वो पीछे होती है, CONSCIOUS MIND के पीछे होती है, इसलिए वो दिखाई नहीं देती है। पर ड्रीम्स, ये डे ड्रीमिंग हमारा चालू रहता है, उसके अंदर भी इस प्रकार की एक प्रक्रिया चालू रहती है। तो क्या कहते हैं कि during normally is image seen when asleep and fancy is dreaming during waking hours. अब फैंसी, फैंसी मतलब कल्पना। तो रात को सोते हैं तो ड्रीम के अंदर हमारे अंदर आ, ये इमेजेस आती है, और जब दिन में हम जागृत होते हैं तो इसी प्रकार का ड्रीम चलता है जिसको कल्पना कहते हैं। तो ज़्यादातर समय हमारा कल्पना के अंदर जाता है या डे ड्रीमिंग के अंदर जाता है। कॉन्शियसली तो हम बहुत आ, कम आ, विचारों के साथ रहते हैं या परिस्थिति के साथ रहते हैं, सब मैकेनिकल होता रहता है। What then is meant by dream at this stage? तो फिर यह जो ड्रीम्स आते हैं उसका मतलब क्या है? Once the complex human system, that is the disciple, has established communication with the Ishvara, he or she is under the guidance of Ishvara, the Gurudeva.
अब जब शिष्य का या हमारे जो अंदर बॉडी ब्रेन सिस्टम है, हमारे अंदर का जो हूँ है है, उसका जब अंदर के ईश्वर जो है, आत्म तत्व है, उसके साथ एक बार इसका कम्युनिकेशन स्टार्ट हो जाता है, एस्टेब्लिश हो जाता है, तो फिर वो शिष्य को अंदर से ही गाइडेंस मिलना चालू हो जाता है। Since all running away from normal life and obligation is prohibited, one must live one's normal life during waking hours. But in sleep, the psychic body and manas system is trained and given experience by the Gurudev. अब नॉर्मल कोर्स के अंदर तो हमारे जो ऑब्लिगेशंस होते हैं, ड्यूटीज होती है, ये सब जो है उसको फुलफिल करना पड़ता है। डे टू डे एक्टिविटी में काम काज करना पड़ता है, नौकरी धंधा करना पड़ता है। तो डे टाइम के अंदर हम कुछ ये प्रकार के एक्सपेरिमेंट या अंदर की दुनिया में जा नहीं सकते हैं। पर जब हम स्लीप के अंदर उतरते हैं तो हमारा जो साइकिक बॉडी और जो मनस है, जैसे तीन प्रकार के बॉडी और मनस है, तीन प्रकार के ब्रेन है, तावरिया जी ने बताया ना, physical body, physical brain, astral body या साइकिक बॉडी, उसके साथ उसका जो ब्रेन है उसको मनस कहते हैं, और मेंटल बॉडी और उसके साथ का जो ब्रेन है उसको बुद्धि कहते हैं। बुद्धि ये बुद्धि मतलब जो हमारे ब्रेन के अंदर जो हम जिसको रेशनल कहते हैं, इस प्रकार की जिसको इंटेलेक्ट कहते हैं, वो बुद्धि की बात नहीं है, ये प्रज्ञा की बात है। तो मेंटल बॉडी के साथ प्रज्ञा होती है। तो जब ये स्लीप चालू होती है, CONSCIOUS SLEEP के अंदर जब ड्रीम्स चालू होते हैं, तो उसके अंदर हमारा जो ये साइकिक बॉडी है, वो साइकिक बॉडी और मनस जो है वो आ, उसको गुरुदेव हमारे ट्रेन करते हैं। अंदर का जो गुरु है वो उसको ट्रेन करते हैं, वो आ, उसको समझाते हैं कि भाई इसको किस तरह हमें आ, ये करना है, इसका उपयोग किस तरह करना है। तो एस्ट्रल बॉडी, फिर उसके बाद में सेपरेशन ऑफ बॉडी भी आता है, और जब सेपरेशन ऑफ बॉडी के अंदर फिर हम अलग-अलग अनुभव लेते हैं, अलग-अलग जगह जाते हैं, तो वो सब जो नॉलेज है वो अंदर गुरुदेव के गाइडेंस के ही होना चाहिए। और धीरे-धीरे करके कम्युनिकेशन एक बार बैठ जाता है तो गुरुदेव फिर बताते हैं अंदर से ही कि भाई अभी इस तरह करना है, इस तरह करना है, इस तरह बॉडी को रिलीज करना है, क्या करना है, वो अंदर से ही फिर एक समझ में आता है, अंदर से गाइडेंस आता है। The psychic body and manas are involved here because on the way to progress one must go beyond the objective life and the objective universe and enter भुव। तो ये जो हमारा ऑब्जेक्टिव मतलब भौतिक हमारा जो जीवन है और भौतिक जो हमारा ये विश्व है, उसके परे हमें जाना पड़ता है और वो जो है वो भुव है, वो एस्ट्रल वर्ल्ड है। तो वो गुरुदेव समझाते हैं और इसको हमारा जो साइकिक बॉडी और मनस है, इसको किस तरह इसके अंदर इन्वॉल्व करना है, इसका उपयोग किस तरह ड्रीम के अंदर करना है, ये सब गुरुदेव ही बताते हैं। और थोड़ा फिर ये जो हमारा जो भौतिक है उससे ऊपर उठ के जो भुव का जो है उसके अंदर फिर एंट्री होती है और वहाँ से कुछ चीज़ें हमें प्राप्त होती है। Since both the physical body brain system and the psychic body manas system are now synchronized, communication can flow from the system to another. तो अभी ये जो फ़िज़िकल बॉडी ब्रेन सिस्टम और एस्ट्रल बॉडी जो मनस सिस्टम है वो सिंक्रोनाइज हो गया है। और इसके इसके लिए Tavaria ji खास थ्री स्टेप के ऊपर बहुत भार देते हैं कि थ्री स्टेप अगर आपका एस्टेब्लिश होता होगा तो ही ये दोनों बॉडी ब्रेन सिस्टम जो है वो सिंक्रोनाइज होंगे। तो यहाँ थ्री एस आर बी का भी इतना ही महत्व है, क्योंकि इसके पीछे थ्री स्टेप इतना किया है तो ये सारी चीज़ें आगे जाके फिर आ, हो सकती है। तो यहाँ तक कम्युनिकेशन से पहले यहाँ तक में हमें ये दोनों को सिंक्रोनाइज करना सीख लेना पड़ता है। और फिर जो कम्युनिकेशन है वो जब होता है तो एक बॉडी से दूसरे बॉडी के अंदर आता है। मतलब कि पहले वो जो एक्सपीरियंस आता है वो एस्ट्रल बॉडी के अंदर आता है, एस्ट्रल बॉडी और मनस के अंदर आता है, और वो एस्ट्रल बॉडी मनस जो है वो फिर एक्सपीरियंस को वो पास करते हैं फ़िज़िकल बॉडी और ब्रेन को। So whatever is learned and experienced by the psychic body manas system is relayed to the physical body brain system. This information is now registered on the uh, sensitive endless film in the registration area, and the body brain system on awakening remember the information as a dream. तो यही बात है कि जो पहले एस्ट्रल बॉडी के अंदर ये ज्ञान आता है, एस्ट्रल बॉडी और उसके मनस के अंदर ये ज्ञान आता है, और फिर एस्ट्रल बॉडी और मनस इसको फिर रिले करते हैं फ़िज़िकल बॉडी और ब्रेन को। और ब्रेन के अंदर जो रजिस्ट्रेशन एरिया है या हमारा जो आईएसएम केंद्र है, वहाँ का रजिस्ट्रेशन एरिया है, वहाँ उसका रजिस्ट्रेशन होता है। जो चीज़ का रजिस्ट्रेशन होता है वही चीज़ हमें याद रहती है। इसीलिए यहाँ ये ड्रीम्स का रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है। अब जो ड्रीम्स एस्ट्रल बॉडी में आ गए और फिर यहाँ फ़िज़िकल में उसका रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ तो फिर वो हमें हमें पता नहीं चलेगा, कुछ अंदर हो तो गया पर उसकी कुछ कुछ उसका रजिस्ट्रेशन, उसकी नोट कहीं पर अंदर लेनी चाहिए, होनी चाहिए। तो ये इस तरह का एक मैकेनिज्म है अंदर की एस्ट्रल से फ़िज़िकल में आता है और रजिस्ट्रेशन एरिया में नोट होता है उसका रजिस्ट्रेशन होता है और जब हम जागते हैं तब हमें याद आता है कि हाँ आज मुझे ये ड्रीम आया था और ड्रीम में ये ये चीज़ बनी थी। Dream is the stuff this objective universe is made of. अब ड्रीम्स का स्टफ क्या है, ड्रीम्स का द्रव्य क्या है? तो ये ऑब्जेक्टिव यूनिवर्स जिससे बना है वही हमारे ड्रीम का भी उसका सब्सटेंस जो है, उसका जो स्टफ है वो वही है, वही से बना हुआ है। क्योंकि ऑब्जेक्टिव वर्ल्ड में जो हम एक्सपीरियंस कर रहे हैं वही तो हमारे ड्रीम के अंदर आएगा, तो उसका दोनों का सब्सटेंस या उसका जो स्टफ है वो भी वही सेम टू सेम है। Any experience of this objective universe, whether they be dreams in ordinary sleep or dreams during waking hours or dreams during high, higher practices, whatever deal with other than Satyam is some type of dream. अब ये पहले ही कहा ना कि भाई ये ऑब्जेक्टिव वर्ल्ड के ये ड्रीम्स होते हैं, तो यहाँ फिर चाहे कितने भी आ, ये हायर ड्रीम्स हो, कॉन्शियसनेस इसके अंदर है, कुछ भी हो, पर वो सत्यम की तुलना में नहीं आते। जो सत्यम है या परम तत्व है उसके ड्रीम्स नहीं आ सकते, या उसकी वो उसके अंदर उसका कुछ नहीं होता है। तो ये चाहे ऑब्जेक्टिव यूनिवर्स के यूनिवर्स के हो सकते हैं या तो उससे ऊपर उठ के एस्ट्रल वर्ल्ड के भी होंगे, फिर भी वो सत्यम के लेवल के तो कभी भी वो ड्रीम्स होते नहीं हैं। तो ड्रीम्स में ये बात खास, और ये हम एक्सपीरियंस भी करते हैं कि हमें फिजिकल या एस्ट्रल वर्ल्ड के स्वप्न आ सकते हैं, उसके ऊपर के आ, आना संभव नहीं है। और यही जो है वो, क्योंकि सत्यम जो है वो तो एक आत्मतत्व का एक, एक आत्मतत्व ही है, तो आत्मतत्व के स्वप्न नहीं आते हैं। कई लोग ऐसे कहते हैं कि भाई आज जो लोग अपने गुरु को बहुत मानते हैं, गुरु के बारे में बहुत सोचते हैं, उनके प्रवचन वगैरह ज़्यादा सुनते रहते हैं और गुरु गुरु के ज़्यादा विचार करते हैं, तो कई बार स्वप्न में गुरु आते हैं। तो कई लोगों को ऐसा लगता है कि देखो आज तो गुरुदेव ने आके हमें दर्शन दे दिए, स्वप्न में गुरु गुरुदेव आ गए, तो एक बहुत खुशी होती है। पर इसका मतलब ये नहीं है कि कोई सेलेस्टियल वर्ल्ड से कोई जो गुरु तत्व है वो आया है। वो जो हम जो दिन भर में सुनते हैं, पढ़ते हैं, जिनके बारे में चिंतन करते हैं, तो वो चीज़ हमारे स्वप्न के अंदर आ सकती है। तो ये एक कंफ्यूजन, और कई बार कई लोग ये गलतफहमी क्रिएट कर देते हैं कि असली जो गुरु है वो हमारे स्वप्न में आ गए। ऐसा नहीं होता है। वो हमारी एक जो कल्पना है, हमारी जो इमेज है, वही हमारे स्वप्न के अंदर आती है।
It may give knowledge but is inferior to the experience of Ishwar Satyam. तो ड्रीम्स में नॉलेज तो मिलेगा, काफ़ी अच्छा नॉलेज मिलेगा, बहुत सारा मिलेगा, ये भूभुव स्व तक का भी मिल सकता है, पर उसमें आत्म तत्व का नॉलेज नहीं मिलेगा, इसमें सत्यम का नॉलेज नहीं मिलेगा, वो इससे इंफीरियर एक्सपीरियंस होगा इनसे। ये सब नोट पूरी नोट एक पॉइंट बाय पॉइंट है, अलग अलग पॉइंट्स है। अभी ये आठवां पॉइंट, सातवां पॉइंट इसमें बताते हैं। ये अभी मुझे याद नहीं आ रहा है, पर आ, कुछ समय पहले हमने रिदम के अंदर जो इंग्लिश सेक्शन है उसके अंदर ये पूरी नोट आ, हमने प्रिंट की थी। तो अगर कि अगर किसको ये जानना है, ये नोट चाहिए, तो एक बार जो अगर पुराने रिदम है तो इंग्लिश सेक्शन में देख लेना। आ, मुझे अभी याद नहीं है, दो तीन साल पहले या उससे ज़्यादा समय पर भी होगा, पर एक बार ये रिदम में छपा है तो एक बार आपके पास ये नोट होनी चाहिए, क्योंकि आप इसको रिफ़र करेंगे तो और आपके लिए अच्छा रहेगा। अब next point, a person reads much and और प्रैक्टिस मच। अब कई लोग बहुत ज़्यादा पढ़ते रहते हैं या प्रैक्टिस भी कुछ ना कुछ करते रहते हैं। In that case his awareness is centred focus in reading और द प्रैक्टिसेस. तो ऐसे में जो हमारी अवेयरनेस, हम अवेयरनेस का क्या है कि जो चीज़ हम ज़्यादा करते हैं उसके साथ चिपकी रहती है, जो भी है। अगर एक व्यक्ति धंधा के ऊपर ज़्यादा रहता है, धंधा के बारे में ही सोचता है, जो कुछ है धंधा उसके लिए प्रमुख है, तो उसकी जो उसकी चित्त है, उसकी अवेयरनेस है, वो, वही वहाँ वो सेंटर्ड हो जाती है। तो अगर कोई रीडिंग ज़्यादा करता है तो उसकी अवेयरनेस उसके साथ चिपकी रहती है, कोई प्रैक्टिस ज़्यादा करता है तो उसके साथ भी चिपकी रहती है। पर इससे थोड़ी ऊपर उठ के हमारी जो अवेयरनेस है वो ये सबसे ऊपर उठ के ज़रा अलग जगह के ऊपर सेंटर्ड होनी चाहिए। Actually his awareness should be centred in his awareness what we have called pratiksha. तो अवेयरनेस कहाँ होनी चाहिए? प्रतीक्षा। प्रतीक्षा क्या है? प्रतीक्षा माने एक वेटिंग स्टेज। तो हमारे अंदर एक प्रतीक्षा का भाव, हमारे शास्त्रों के अंदर ये ये स्थिति को बहुत महत्व दिया है। प्रतीक्षा मतलब क्या है? किसकी प्रतीक्षा? तो जिन लोगों के अंदर फिर आत्मतत्व के प्रति ज़्यादा लगाव होता है तो आत्मतत्व की एक प्रतीक्षा होती है। या जो लोग भक्ति मार्ग के ऊपर होते हैं तो वो एक भक्त के रूप में उसके अंदर पर भगवान की, परमात्मा की एक प्रतीक्षा होती है कि कब मुझे उसका दर्शन होगा, कब मैं उसके साथ कम्युनिकेशन कर सकूँगा। तो ये प्रतीक्षा है। और दूसरी बात, प्रतीक्षा हमारा CONSCIOUS SLEEP के अंदर भी ये प्रतीक्षा का एक स्टेज आता है कि कॉन्शियस स्टेज, स्टेज के अंदर सब बॉडी रिलैक्स हो गया, पैरालिसिस इफेक्ट भी हमने देख ली। जब नॉर्मल कोर्स में ये हम CONSCIOUS SLEEP करते हैं, ये कमेंट्री के साथ इसकी बात कर रहा हूँ, तो एक स्टेज के बाद जब पूरी सब प्रोसेस पूरी हो जाती है, अब कुछ रहता नहीं है, तो यहाँ एक लास्ट में प्रतीक्षा की स्थिति होती है। आपका माइंड अलर्ट है, फिजिकल बॉडी के अंदर चाहे स्लीप नहीं हो तो भी पैरालिटिक इफेक्ट है, और ऐसी स्थिति के अंदर मन के अंदर कोई विचार नहीं है, पर एक प्रतीक्षा की स्थिति है। तो प्रतीक्षा की स्थिति के अंदर ही कम्युनिकेशन हो सकता है। तो ये एक पहला एक नियम है कि कम्युनिकेशन के लिए प्रतीक्षा की स्थिति बनानी पड़ती है। और कॉन्शियस ड्रीम के अंदर आप प्रतीक्षा की स्थिति तक पहुँचते हैं तो वहाँ आपका कम्युनिकेशन फिर हो सकता है किसी के साथ में। तो ये प्रतिष्ठा, प्रतीक्षा की जो ये है, वहाँ हमारी अवेयरनेस सेंटर्ड होनी चाहिए, न कि हम जो कुछ पढ़ते हैं या प्रैक्टिस करते हैं या धंधा पानी करते हैं उसके किसी के अंदर नहीं। For then only can be, can he be really aware. तब जाके वो असल माने में अवेयर बनेगा, तब जाके उसकी जागृति सही माने में उसकी जागृति आएगी। तो जागृति के लिए यह यहाँ ये जरूरी है कि वो इस तरह की अंदर से वो प्रतिष्ठा की स्थिति के अंदर आए। Since his awareness has to be applied to reading and or practices, his awareness mechanically reads or practices, and during such reading and or practices, his past memory will drift in comparing what he is doing with what he had done before. तो ये एक, एक नॉर्मल साइकोलॉजी यहाँ इन्होंने बताई है कि भाई जब हम बहुत चीज़, बहुत सारे, जैसे कि, कि एक व्यक्ति ने बहुत सारा पढ़ लिया, बहुत सारा नॉलेज इकट्ठा कर लिया, अब क्या होता है, अब जब वो दूसरा पढ़ने लगता है तो हमेशा अंदर से कंपैरिजन आ जाएगी कि नहीं ये किताब में तो ये है, पर दूसरे, दूसरी किताब में वो था, वो बात सही लगती है। या कोई लेक्चर सुनते हैं तो ये लेक्चर नहीं पर दूसरा लेक्चर था किसी का, उसके अंदर तो ये बात बताई थी तो वो बात सही लगती है। ऐसा कंपैरिजन हमेशा अंदर चालू रह जाती है। और कुछ प्रैक्टिस के अंदर भी ऐसी कंपैरिजन आ जाती है। कोई लोग पहले आसन प्राणायाम करते हैं, अभी रिफाइनिंग करने लगे तो फिर कंपैरिजन आ जाए, अरे उसमें तो ऐसा था, इसमें ऐसा है, उसमें ज़रा ज़्यादा मज़ा आती थी, स्ट्रेचिंग ज़्यादा होता था, इसमें तो कुछ नहीं है। ऐसा कंपैरिजन एक अंदर से आ जाता है। पर ये एक ड्रिफ्टिंग है और ये गलत बात है, क्योंकि जो चीज़ के ऊपर आप को कंसंट्रेट रहना चाहिए वो चीज़ के ऊपर आप रहते नहीं है, आप कंपैरिजन के अंदर चले जाते हैं। तो वो एक, एक ये बन जाता है, लिमिटेशन बन जाता है।
Once this mechanism of drift comes in, any one of the five mechanism, अब पाँच प्रकार के मैकेनिज्म बताए हैं, habit, drift, brooding and dreaming, impulse response is enough to act as a fuse reducing high awareness to passive और लो अवेयरनेस। अब क्या होता है कि जब ऐसी कंपैरिजन या ड्रिफ्टिंग अंदर से चालू हो जाती है तो हमारी जो जो अवेयरनेस, जो एक हाई अवेयरनेस है या एक्टिव अवेयरनेस है, वो पैसिव पैसिव या लो अवेयरनेस बन जाती है। वो पाँच चीज़ कौन सी है वो खास समझ लेना चाहिए। एक तो पहली बताइए हैबिट। जो चीज़ हम हैबिट से करते हैं, हैबिट माने कि एक एक मैकेनिकल जो चीज़ है, ज़्यादा चीज़ चीज़ तो हम जो फिजिकली करते हैं वो चीज़ मैकेनिकल हो जाती है। और यहाँ तक कि बाद में तो फिर हम जो योगा की कहते हैं योगा की प्रैक्टिस पर वो भी मैकेनिकल करते हैं, चाहे आसन प्राणायाम करते हैं, चाहे रिफाइनिंग करते हैं, चाहे फेस करते हैं, उसमें मैकेनिकलनेस आ जाती है क्योंकि मन का स्वभाव ही भटकने का है। तो शरीर तो क्रिया करता रहता है और मन भटकता रहता है, ये मन का स्वभाव है, तो उसको पकड़ के लाना पड़ता है और प्रेजेंट में, वर्तमान में उसको रखना पड़ता है। पर ये बहुत मुश्किल है, थोड़ी देर के लिए रहेगा भी, बाद में फिर से चला जाएगा। तो ये एक प्रॉब्लम है एक हैबिट का, कि ये हैबिट से हम जब जैसे हम नए सीख रहे हैं तो कितना अटेंशन से कर रहे हैं, इसलिए इसी तरह हर चीज़ को पूरा अटेंशन के साथ करनी चाहिए। जैसे कि पहले दिन कर रहे हैं, एक व्यक्ति पहले दिन गाड़ी सीखता है तो कितना अटेंटिव होता है, फिर एक एकदम गाड़ी आ, जब आ जाती है आराम से चलाते हैं तो वो फिर दूसरा भी कुछ कर सकता है। कई लोग तो अभी तो मोबाइल के अंदर भी फिर वो झांकने लगते हैं चालू गाड़ी के दौरान। तो एक मैकेनिकल जब क्रिया हो जाती है तब सब ऐसी चीज़ें होती है। एक ब्रेक थोड़ी देर के बाद आएगा। तो पहला है हैबिट, दूसरा है ड्रिफ्ट। ड्रिफ्ट माने और हैबिट को तावरिया जी एटीट्यूड कहते थे, एक एटीट्यूड हमारा हो जाता है हैबिट का। तो दूसरा ड्रिफ्ट है, ड्रिफ्ट का मतलब कि एक सब्जेक्ट के ऊपर से दूसरे सब्जेक्ट के ऊपर जंप मारते रहना या एक क्रिया से दूसरी क्रिया। कई लोग जो है वो स्थिरता से कुछ कर नहीं सकते हैं या स्थिरता से विचार भी नहीं कर सकते हैं। तो एक विचार आया, उसके बाद में तुरंत दूसरा विचार बदल जाएगा, फिर तीसरा बदल चले चले चला जाएगा। और यही हमने इनर डिसिप्लिन में देखा है। और जो आगे के चैप्टर है उसमें डिटेल के अंदर तावरिया जी ने ड्रिफ्ट के बारे में बताया है। तो ड्रिफ्ट जो है वो इस तरह हमारा, हम एक सब्जेक्ट लेते हैं सोचने के लिए, पर थोड़ी देर के अंदर वो सब्जेक्ट तो दूर चला जाता है और हम कहीं और चले जाते हैं विचारों विचारों के अंदर। तो ये दूसरा ड्रिफ्ट है। जब आप कोई सोचते हैं तो एक विषय को पकड़ के उसके ऊपर ही ज़्यादातर टिके रहे और तब वो उसमें हम इनर डिसिप्लिन में बताया ना कि आपकी जो प्लस इंटेंसिटी जो है वो तब बनेगी। अगर ड्रिफ्ट हो जाएगा तो आपकी प्लस इंटेंसिटी जो है वो फिर नहीं होगी। Whenever pure awareness is reduced to that extent is the link with chitti, that is mind, which is pure awareness state, is severed. And when this link is severed or weakened, one experiences the universe as manifold. अब ये जो अंदर जो हमारे अंदर आता है वो तो हम जानते हैं कि एक जो पाँच इंद्रियों से जो आता है, जो अवेयरनेस जिसको कहते हैं या जो कहते हैं इम्पल्स कहते हैं, वो चित्ती से आता है, प्योर वो है और वो सेल्फ माइंड के रूप में हमारे अंदर आता है। जब आता है तब तो वो प्योर स्टेट के अंदर होता है। पर क्या होता है कि जब ये अंदर ये चीज़ें बनती है तो उसके बाद में ये पाँच चीज़ें जब बनती है तो उसके बाद में फिर क्या होता है कि ये चित्ती जो है वो एकदम वीकन हो जाती है, एक लो लेवल के ऊपर चली जाती है और जो ये यूनिवर्स है, ये जगत है, हमें मैनीफोल्ड के रूप में दिखाई देता है, मतलब अलग-अलग उसका स्वरूप हमें दिखाई देता है। उसके आगे हम थोड़ी बात करते थे हैबिट, ड्रिफ्ट, उसके बाद में आएगा brooding and day dreaming. Brooding का मतलब क्या है कि एक ही चीज को बार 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 अंदर माइंड के अंदर रिपीटेशन होता है, उसको ब्रूडिंग कहा जाता है। तो जैसे कि फॉर एग्जांपल हमारा सबका एक एक्सपीरियंस होता है कि मानो कि किसी ने आपका इंसल्ट कर दिया, तो वो इंसल्ट किया वही अंदर बार बार रिपीट होता रहे, रहेगा। आप चाहे कितना भी नॉर्मल रहने का प्रयत्न करोगे फिर भी वही शब्द और वो दृश्य बार बार आपकी आँखों के सामने आता रहेगा। जब कोई हमारा इंसल्ट करते हैं, हमारे साथ बुरा व्यवहार करते हैं, तो वो जो बार बार जो चीज़ बनती रहती है उसको ब्रूडिंग कहा जाता है। तो विचारों के अंदर इसके दो पार्ट है। अगर कुछ ऐसा घटित होता है, एक तो ये ब्रूडिंग होता है। ब्रूडिंग कैसा है कि जैसे एक रिकॉर्ड के अंदर पिन कहीं अटक जाती है तो एक ही चीज़ गाने में एक ही लाइन हमें सुनाई देती है रिकॉर्ड के अंदर। इसी तरह ये एक ही बात जो है घूम घूम के पार फिर से वो दिमाग के अंदर आती रहती है, वो ब्रूडिंग है। और दूसरी स्थिति है डे ड्रीमिंग। जब ब्रूडिंग नहीं होता है तो क्या होता है कि हम विचारों के अंदर चले जाते हैं या कल्पना के अंदर चले जाते हैं, तो डे ड्रीमिंग की स्थिति बन जाती है। ये सब मैकेनिकल है। ब्रूडिंग का होना, डे ड्रीमिंग का होना, या हैबिट या ड्रिफ्ट। <clears throat> और लास्ट में कहते हैं इम्पल्स रिस्पॉन्स। इम्पल्स रिस्पॉन्स मतलब क्रिया प्रतिक्रिया। एक बार क्रिया हुई कि तुरंत अंदर से प्रतिक्रिया उठेगी। अगर वो बार अच्छी क्रिया होती है तो अंदर से अच्छी प्रतिक्रिया होगी, बार बुरी प्रतिक्रिया होती है, बार पूरी बुरी क्रिया होती है तो अंदर से बुरी प्रतिक्रिया आती है।
तो ये जो है, ये हमारा एक मैकेनिज्म इम्पल्स रिस्पॉन्स का हो गया है। हमारा जो ब्रेन है इसी तरह काम करता है, क्योंकि हमारे अंदर अवेयरनेस नहीं है। तो एक बार देखा कि उस, उसी दौरान अंदर से एक दूसरा विचार आ जाएगा रिएक्शन के रूप में। तो ये पांचवा जो है वो इम्पल्स रिस्पॉन्स है, ये एक प्रकार का मैकेनिज्म है और व्यक्ति इस तरह ही काम करती है। और इसके बाद में हमने देखा कि वो जो चित्ती का जो अवेयरनेस हमारे अंदर आती है वो वीक हो जाती है। और ये पांचों कारण, पांचों के कारण ये जो चित्ती की ये जो स्थिति है अंदर जो आती है चित्ती, अवेयरनेस, प्योर अवेयरनेस आती है, वो लो लेवल के ऊपर चली जाती है। अगर ये पांच का हम मुकाबला करते हैं और पांच के ऊपर काम करते हैं तो हो सकेगा कि हम ज़्यादा अवेयर रह, रह पाएंगे। To defeat this individually, individually, one has to continually maintain for all 24 hours the state of high awareness within the human organism. अब ये बहुत मुश्किल बात है, पर ये एक ज़रूरी है। वो कहते हैं कि भाई ये पांचों चीज़ों को अगर आपको अवॉइड करना है तो आपको चौबीसों घंटे आपको अवेयरनेस को मेंटेन करना पड़ेगा, उसको ह्यूमन ऑर्गेनिज्म के मतलब हमारे अंदर इसको ये करना पड़ेगा। तो ये एक रिलेटेड है, जैसे जैसे ये पा-, पांच प्रकार के मैकेनिज्म, मैकेनिज्म कम होते जाते हैं तो अवेयरनेस बढ़ती है, अवेयरनेस बढ़ती है तो फिर वो और कम होते हैं। पर अगर धीरे धीरे करके कोई चौबीसों घंटा अवेयरनेस, हालांकि वो बहुत बहुत पहुंचे हुए व्यक्ति के लिए ही ये बात है, चौबीसों घंटा अवेयरनेस कोई सामान्य व्यक्ति या सामान्य साधक या उच्च कक्षा का साधक भी नहीं रख पाता है। ये तो कोई एकदम पहुंचा हुआ योगी होता है वही ऐसी स्थिति बना पाता है। तो फिर भी अगर ये चीज़ बनती है तो ये पांच चीज़ फिर हमें सताती नहीं है। In living a householder's life, one necessarily has time and again to apply high awareness to uh, various, various duties, and so high awareness time and again drops to passive awareness. अब ये एक यहाँ क्या प्रॉब्लम आता है कि आपके अंदर थोड़ी अवेयरनेस तो आप मानो कि बन गई है, आप कुछ अवेयरनेस से कुछ कर रहे हैं, पर क्या होता है कि जैसे आप कुछ आपकी ड्यूटीज फॉलो करने जाते हैं, आपका ऑब्लिगेशन है, या फिर आपका नौकरी धंधे पे जाते हैं, कुछ भी करते हैं, तो धीरे धीरे करके अवेयरनेस जो है वो लो लेवल के ऊपर चली जाती है। वो अवेयरनेस या थ्री एस आर बी दोनों के बारे में ये हमने देखा है कि थ्री एस आर बी अच्छा चल रहा है, पर जैसे आप कामकाज में इन्वॉल्व हो जाते हैं तो फिर थ्री एस आर बी भी एकदम टूट जाता है या कम हो जाता है। इसी तरह अवेयरनेस का जो लेवल है वो मानो कि आपने सुबह में जरा प्रैक्टिस वैक्टिस वगैरह सब अच्छा कर लिया तो अवेयरनेस है, फिर धीरे धीरे करके जैसे आप कामकाज में इन्वॉल्व होते जाओगे तो आपकी अवेयरनेस जो है वो कम होती जाएगी और फिर तो आप पूरा मैकेनिकली सब कुछ करने लगेंगे। To prevent this one has to carry out one single act exclusively. अब यहाँ एक इसका उपाय बताते हैं और बहुत अच्छा उपाय है और ये सबको करना चाहिए जिसको अवेयरनेस अगर आपको बढ़ाना है, अवेयरनेस के साथ जीना है, खाली बात नहीं तो रियल अवेयरनेस के साथ ही अगर काम करना है, जीना है, तो यहाँ एक वो टेक्निक बताते हैं, एक बुद्धा का एग्जाम्पल बताते हैं। For example the Buddha when wearing a robe or picking up his begging bowl, etc., his awareness was totally behind the act, and so no drifts or such other mechanism intrude, intruded. And so, and so long as these mechanisms do not enter, awareness remains at 85% of pure awareness at least, and is good enough to maintain the link with Chitti. यहाँ बहुत अच्छी बात एक टेक्निक बता दी है। हालाँकि ये करना चाहिए, हमारा माइंड इस तरह ट्रेन नहीं है इसलिए करता नहीं है, पर कहते हैं कि एक समय पर एक ही चीज़ करो। और बुद्धा का एग्जाम्पल बताया कि जैसे कि भाई बुद्ध जो है वो जब अपना जब रोब मतलब कि वो जो अपना जब्बा पहनते थे, वो जो अपना जो चीवर जिसको कहते हैं वो पहनते थे, तो वो उस दौरान वो क्रिया के दौरान बस उसका पूरा अटेंशन वो क्रिया के ऊपर ही था। या फिर उसका बेगिंग बॉल मतलब जो भिक्षा का लिए, लिए जो उसका भिक्षा का पात्र था, वो पात्र जब वो उठाते थे तो बस उसका पूरा अटेंशन उसके ऊपर ही था कि बस वो वो बेगिंग बॉल उठा रहा है। इसी तरह हम जो करते हैं, हमारा क्या है कि हाफ माइंड से हमारा सब कुछ होता है और इसीलिए हम भूल जाते हैं, कई चीज़ हम भूल जाते हैं, बार बार हमें चेक करना पड़ता है। लेडीज़ लोग को भूल जाते हैं कि चूल्हा चालू है कि बंद है। कई लोग घर से बाहर लॉक करके निकले और फिर बाद में फिर शंका होती है कि घर को लॉक किया कि नहीं, क्योंकि सब चीज़ हम हाफ हार्टेडली करते हैं, आधा मन से करते हैं और इसीलिए जो है, क्योंकि दिमाग जो हमारा वो ये सब मैकेनिक मैकेनिकल जो पांच जो मैकेनिज्म बता है पांच प्रकार के, उसके उसमें से कोई ना कोई के अंदर वो गहरा रहता है, ज़्यादातर तो डे ड्रीमिंग के अंदर पड़ा रहता है। तो क्या होता है कि इसकी वजह से ये अवेयरनेस जो है वो अंदर प्योर स्टेट में आई तो सही, पर वो टूट जाती है। तो अगर उसको प्योर स्टेट के अंदर मेंटेन रखना है, यहाँ तो कहते हैं कि 85 परसेंट आप इसको प्योर स्टेट के अंदर रख सकते हैं, जो चिट्ठी से आया है वो। पर इसके लिए एक ही है कि एक काम बस, उसके दूसरा काम के बारे में सोचो ही मत, इसके बाद में क्या करना है वो भी मत सोचो, एक काम तो बस एक ही काम। अभी हम सुन रहे हैं तो बस खाली सुन रहे हैं, अब इसके बाद में क्या होगा, कहाँ जाना है, क्या करना है, आज क्या शाम को खाना है, क्या, ये विचार को अभी नहीं आना चाहिए, तो आपकी अवेयरनेस मेंटेन रह सकती है। तो ये बहुत अच्छा एक एग्जाम्पल है। अगर हम इस तरह काम कर सकते हैं अपने ऊपर तो एक अवेयरनेस को हम ज़्यादा मेंटेन कर सकते हैं। All this is necessary for the refining and mending of the outer coverages. तो आपका आउटर कवरिंग्स, जो हमारा आउटर कवरिंग्स जो है, मतलब कि हमारा बॉडी ब्रेन सिस्टम है, शरीर है, आ, मन है, आ, और जो जो चीज़ है, या फिजिकल बॉडी ब्रेन, एस्ट्रल मानस वगैरह वगैरह जो है, उसको रिफाइन करना पड़ता है और उसको मेन इसकी मेंडिंग करनी पड़ती है, मतलब इसकी मरम्मत करनी पड़ती है, ये चीज़ों की मेंटेन करना पड़ता है। अगर इस, इस, इस तरह करते हैं तो हमारे जो है वो ये आउटर कवरिंग के अंदर अवेयरनेस फिर बनी रहेगी। अब नेक्स्ट पॉइंट है, अब लास्ट दो पॉइंट है वो आज हम ख़त्म करेंगे और पेपर भी ख़त्म करेंगे। Between our present stage of insecurity, fear and doubt and the stage of perpetual meditative attitude, uh, meditative attitude which brings about total illumination is the stage of experimentation, a very long stage if one enters into with out of body experiences and the astral world, and also very dangerous, for one comes in contact with other entities on the astral plane, and if we are not properly guided and properly uh, insulated, the result would be and very often are tragic. ये बहुत गंभीर बात ये पैराग्राफ के अंदर बताई है कि जो लोग इस तरह का जो प्रयोग करते हैं, अगर वो उसका गुरु के साथ कम्युनिकेशन नहीं है और गुरु के गाइडेंस से वो नहीं चलते हैं, तो वो एक बहुत बड़ी आफत के अंदर आ सकते हैं। क्योंकि क्या होता है कि एस्ट्रल बॉडी जब छूटता है तो कई बार ऐसा होता है कि कोई ऐसे डेंजर जोन होते हैं मतलब कि अलग अलग प्रकार की अलग अलग एंटिटीज होती है और कभी कभार वो इस तरह की एंटिटीज के टच में आ जाता है, ऐसा ग्राउंड के ऊपर आ जाता है तो बहुत तकलीफ हो जाती है, वहाँ उसको बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। तो मेरे ख्याल से ये सब अपने शास्त्र में ये जो जो सब फेनोमिना बताते हैं, जो कथा होती है, राक्षस वगैरह, ये वो, ये सब चीज़ें जो है एक्चुअली एस्ट्रल वर्ल्ड की है। कोई फिजिकल में कोई राक्षस हो दैत्य वगैरह की बात नहीं है, देवदानव की बात है, वो सब एस्ट्रल वर्ल्ड की ही है। तो यहाँ एक बहुत बड़ा डेंजर पॉइंट है, इसलिए वो कहते हैं कि आ, हमारा जो ये प्रेजेंट स्टेज है इनसिक्योरिटी, फियर, डाउट वगैरह का, और दूसरा स्टेज है सबसे ऊपर का मेडिटेटिव एटीट्यूड का, इसके बीच में का जो ये अपना है स्टेज एक्सपेरिमेंटेशन एक्सपेरिमेंटेशन का, अभी जो हम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं एस्ट्रल के साथ में, वो स्टेज जो है वो बहुत खतरनाक है, क्योंकि अगर आपने आप एंटर एस्ट्रल वर्ल्ड के अंदर एंटर तो हो गए, पर आपके साथ कोई गुरु का गाइडेंस नहीं है, किसी का हाथ नहीं है, तो आप कोई बड़ी मुसीबत में पड़ सकते हैं। वहाँ कुछ भी हो सकता है, कोई अलग एंटिटी भी के टच में भी आप आ सकते हैं। तो बहुत साल पहले मैंने एक कृष्णमूर्ति कृष्णमूर्ति की एक किताब पढ़ी थी, उसका नाम था a dialogue with death, a dialogue with death. उसके अंदर क्या था कि आ, उनका कुछ ऑपरेशन होने वाला था, तो उन्होंने अपने जो नज़दीकी लोग थे उनको बताया था कि देखो मुझे ये उसके दौरान बेहोश मत होने देना, क्योंकि अगर मैं बेहोश हो गया तो हो सकता है कि कोई मुझे उठा के ले जाएगा। तो फिर उनका ऑपरेशन हुआ और उसके दौरान के बाद में कुछ आ, उनके जो नज़दीक थे उन लोगों ने बताया कि उस दौरान कुछ वो किसी से बात कर रहे हैं इस तरह डायलॉग, क्योंकि उसने डायलॉग लिखा है, तो किसी के साथ डायलॉग कर रहे हैं ऐसा हमें महसूस होता था, और कोई एंटिटी जैसा एक फील भी होता था कि कोई एंटिटी है और उसके साथ उनके कुछ डायलॉग चल रहे हैं। तो उसके ऊपर से उन्होंने वो किताब लिखी थी डायलॉग विथ डेथ। तो इस तरह का होता है, कभी ऐसे ऐसे जोन में चला जाता है व्यक्ति तो वहाँ से फिर वापस आना भी मुश्किल हो जाता है। और ऐसे कई ग्रुपों में कई लोग ऐसे प्रैक्टिसेस करते हैं, मैंने जब तक मैं जानता हूँ तब तक तो कुछ ग्रुप के अंदर ऐसे व्यक्ति काम करते हैं और उन लोगों के पास ऐसा पावरफुल गुरु नहीं है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि गुरु भी एक स्टेज के ऊपर अटक जाता है और फिर वो जिसने सीखा है वो दूसरे को सिखाने लगता है। अब उसके पास भी प्रोटेक्ट करने की कोई इतना पावर्स नहीं होता है। ये तो एकदम पावरफुल गुरु होना चाहिए कि कभी ऐसा शिष्य ऐसे डेंजर में पड़ जाता है तो उसको निकाल सके। पर गुरु खुद वहाँ तक पहुँचा नहीं होता है और शिष्य कभी ऐसी परिस्थिति में आ जाता है तो प्रॉब्लम क्या होता है कि फिर वो गुरु उसको बचा नहीं सकता है। और ऐसे हादसा होते हैं, ऐसा मैंने कई जगह पर सुना है, तो ऐसा होता है। पर इसीलिए कि ये सब ट्रेनिंग बहुत ज़रूरी है कि ट्रेनिंग के साथ धीरे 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 ग्रेजुअली आगे जाना है और कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश करना है, थ्री एस आर भी पावरफुल बनाना है। उसके बाद में आप ये एस्ट्रल का सब प्रैक्टिस करते हैं और अगर आपकी एस्ट्रल वर्ल्ड में एंट्री होती है तो इतनी दिक्कत नहीं है, वरना किसी से कुछ पढ़ के समझ के या कुछ और गर्भ एक्सपेरिमेंट करने लगेंगे तो बहुत बड़ी गड़बड़ हो जाएगी। This includes spiritualism, mediumship also. तो ये जो है, कई लोग और प्रकार की भी जो प्रैक्टिसेस करते हैं वो स्पिरिचुअलिज्म के नाम के अंदर, उसमें ये एस्ट्रल की एस्ट्रल ट्रैवलिंग के प्रयोग वगैरह करते हैं। कोई मीडियमशिप का, वो एक मीडिया को बुलाते हैं, उसके साथ बात करते हैं, एक व्यक्ति को सुला के फिर उसको मीडिया बनाते हैं, तो कोई एंटिटी आती है और फिर उसके द्वारा उससे बातचीत वगैरह होती है। ये सब चीज़ जो है वो बहुत डेंजर है, ऐसी चीज़ों के अंदर कभी भी पड़ना नहीं चाहिए। और जो अच्छा साधक है और जिसको सा, अपनी साधना से ही मतलब है, इनको तो खास ऐसी चीज़ों से दूर रहना चाहिए। इसीलिए प्रॉपर गाइडेंस इसमें बहुत ज़रूरी है। All proper guides and teachers advise against entering these areas. तो जो सच्चे जो गुरु है या गाइड है वो तो आपको मना ही करेंगे कि इस तरह का कोई प्रयोग मत करे और इस तरह की कोई एंट्री में मत जाए। But it is alluring and tempting and many have landed here to their utter regret. तो क्योंकि एक ये वर्ल्ड के अंदर एंटर होते हैं तो फिर इतना टेम्पटेशन होता है, और कई बार तो टेम्पटेशन दूसरे की ओर से क्रिया, कोई जो एंटिटी होती है वो इसको लुभा, लुभाती है, इस तरह खींचती है। कई व्यक्ति कई बार कई व्यक्ति आके बताती है कि मैं तुझे ऐसा ज्ञान दूँगा, ऐसा दूँगा, कुछ चमत्कारिक बातें बताते हैं कि मैं ये मंत्र दूँगा, ऐसा कहीं वो उस जगह पर भी कोई शिष्य बनाने का प्रयत्न लोग करते हैं उस लेवल के ऊपर। तो वहाँ जो ये शिष्य है वो अगर टेम्पटेड हो जाता है, वो लोभ में पड़ जाता है, उसमें फंस जाता है और वहाँ तक चला जाता है, लैंडेड, यहाँ शब्द अच्छा शब्द प्रयोग किया है, लैंडेड हियर, तो वहाँ वो अगर लैंड कर जाता है तो फिर रिग्रेट ही फिर इसके नसीब में होगा, दुखी होगा। One one can not uh, generally come out of this for nearly a hundred lifetimes. लो, अब एक सौ जन्म तक फिर ये चीजें पीछा नहीं छोड़ती है, उसमें से फिर सौ जन्म तक बाहर नहीं आएगा। दूसरा जन्म होगा तब भी फिर ऐसी ऐसे ही कोई चक्कर में वो पड़ा रहेगा। तो ये बहुत डेंजर है और जिंदगी के कीमती साल और कीमती जिंदगी आके पूरी लाइफ टाइम जो है वो खत्म हो जाती है, many many life time. I am against this and those who wish to enter this glorious area may seek other teachers and guides. तो कहते हैं कि भाई मैं तो इसके खिलाफ हूँ, ये सब मैं नहीं आपको पढ़ना चाहिए, और फिर भी आपको ये लगता है बहुत ग्लैमर ग्लैमरस, पर फिर भी अगर आपको उसमें जाना है तो एक और अगर आपको ऐसा करना है तो भाई आप दूसरे टीचर के पास जाओ, मेरे पास ये चीज़ नहीं है। Some safeguards at this stage of our experimentation. अब कुछ सेफगार्ड बताते हैं एक्सपेरिमेंट के दौरान के। Recourse to the Gayatri Mantra and to Om Satyam Param Dhimahi for guidance and as anchor. तो एक दूसरा ये एक इसीलिए इन्होंने ये पहले ही बता दिया कि भाई ये जब आप प्रैक्टिस करते हैं तो सुबह शाम पाँच पाँच मिनट आ, ये आपको ओम सत्यम परम धीमहि बोलना है, और सुबह में जब प्रैक्टिस करते हैं उससे पहले एक माला गायत्री का भी उन्होंने बताया था। तो जो लोग ज़्यादा गायत्री मंत्र करते हैं उनके साथ में एक एक ये हो जाता है, उसके अंदर एक एक प्रकार का इंसुलेशन इसके आजू बाजू हो जाता है कि ऐसी चीज़ जो है वो कुछ उसको पेनिट्रेट नहीं करेगी और उसको नुकसान नहीं पहुंचाएगी। तो ये एक एंकर जैसा है, एक जैसे कि लंगर होता है ना, जैसे नाव को ये लंगर से ये करते हैं, इसी तरह ये हमारा एक लंगर होगा गायत्री मंत्र और ओम सत्यम परम धीमहि। अगर आप एक्सपेरिमेंट करते हैं तो भी, नहीं करते हैं तो भी, ये दोनों चीज़ों तो को तो आप हमेशा आपको करनी चाहिए। A clear motive constantly reassess and rechecked, reassess and rechecked, covering oneself with a blanket and keeping a bar magnet aligned along the body underneath the pillow during the formal practices. अब दूसरे उपाय भी बताए हैं, एक तो गायत्री मंत्र ओम सत्यम परम धीमहि, फिर आपका मोटिव क्या है उसको आपको रीअसेस करना और रीचेक करना पड़ेगा कि कोई मुझे कोई ऐसे ग्लैमरस वर्ल्ड के अंदर जाना है, कोई मुझे कुछ ऐसी सिद्धि पाना है, ऐसा क्या है, कुछ ऐसी कोई चीज़ आपके मोटिव के अंदर पड़ी है, और ऐसी मोटिव के साथ आप करते हैं तो आप डेंजर जोन जोन में चले ही जाएँगे। तो मोटिव एक तो क्लियर होना चाहिए।
दूसरी बात, जब ये आप प्रैक्टिस करते हैं CONSCIOUS SLEEP की, उस दौरान आपको कुछ और लेना चाहिए। आगे भी हमने देखा था कि आपको कुछ बेडशीट वगैरह जो है वो च-, चद्दर है या कोई शॉल है, उसको आपको ओढ़ के फिर आपको ये प्रैक्टिस करना है। और उसके साथ में हो सके तो जिसको ऐसा लगता है कि मेरा एस्ट्रल बॉडी छूटने के लिए, अ, थोड़ा ये करता है, अगर स्टेज नहीं आता है उससे पहले वो छूटने का प्रयत्न करता है, तो आपको मैग्नेट बार जो है आपका पिलो के नीचे रख देना है। एक, अ, मैग्नेट बार आता है, क्योंकि मैग्नेट जो है वो एस्ट्रल और फिजिकल को चिपका के रहेगा, रखेगा, वो एस्ट्रल को छूटने नहीं देगा। तो ये भी एक आप उपाय कर सकते हैं जिनको लगता है कि मेरा एस्ट्रल बॉडी छूट जाता है, क्योंकि उसको कॉन्शियसली छोड़ना अलग बात है और अपने आप में छूट जाता है वो अलग बात है। अपने आप में छूटना नहीं चाहिए, वो डेंजर है। अगर आपके पास इसकी टेक्निक है, मास्टरी है और आप उसको कॉन्शियसली रिलीज कर सकते हैं, सेपरेट कर सकते हैं और फिर वापस कॉन्शियसली उसको ला सकते हैं, वो अलग बात है। और वो स-, किसी गुरु के पास सीखना पड़ता है। पर ऐसे ही आप ज़्यादा कुछ प्रैक्टिस करते हैं और आपका बार-बार एस्ट्रल छूट जाता है तो वो नहीं होना चाहिए। इसके लिए फिर आपको ये, अ, ओढ़ना पड़ेगा और ये, अ, मैग्नेट बार आपके पिलो के नीचे रखना पड़ेगा। <coughs> Last point, what attitude are we to bring to this endeavour the adventure? तो हमारा ये जो एडवेंचर, ये जो हम कर रहे हैं, एक साहस कर रहे हैं, एक, एक प्रयास कर रहे हैं, उसके पीछे हमारा एटीट्यूड क्या रहना चाहिए, किस तरह का एटीट्यूड हमारा होना चाहिए। Let us attempt is, uh, as enthusiastic and committed students willingly taking up a curriculum of studies without expectation or motive which could lead to abuse or despair, but where the wonder of adventure itself is enough worth the effort put in. तो, अ, यहाँ जो हमारा जो एक इसके लिए एक कैरिकुलम बनाना कहते हैं कि एक, एक स्टडी का कैरिकुलम, जैसे कि एक कोर्स होता है ना, एक, एक शेड्यूल बनाते हैं, इस तरह हमारा ये जो प्रयत्न हम जो कर रहे हैं उसका एक हमें एक <clears throat> कैरिकुलम बनाना पड़ेगा पूरे उत्साह के साथ, कमिटमेंट के साथ। और, और फिर हमारा जो मो-, मोटिव है वो कुछ ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो एब्यूज और डिस्पेयर हमें कर दे। तो जैसे कि, आ, ऐसा मोटिव हो कि जिस, जिससे ये चीज़ का दुरुपयोग हो और हमारे अंदर एक निराशा का भाव आ जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। हमारा मोटिव भी क्लियर रहना चाहिए। और हकीकत में तो ये जो एक एडवेंचर का एक जो साहस हम कर रहे हैं, वो ही इसका जो एफर्ट कर रहे हैं वो ही इनफ है हमारे लिए। उसके लिए और किसी की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप एक अलग, अ, प्रयोग करने का एक आप उत्साह रखते हैं, वो भी एक अच्छी बात है, बड़ी बात है, पर गाइडेंस के साथ होना चाहिए।
We recognise and understand this as psychological exploration. अब ये जो है, ये जो कहते हैं कि ये जो चीज़ है वो एक साइकोलॉजिकल एक्सप्लोरेशन है, एक साइकोलॉजिकल लेवल पर की एक खोज है, ऐसा उसको हम समझते हैं। For dreams are reservoir of knowledge and experience. अब ये क्या है, ड्रीम्स क्या है? ड्रीम तो एक खजाना है, नॉलेज नॉलेज का, ज्ञान का खजाना है और एक एक अनुभव अनुभव का खजाना है, रिजर्वियर है। जैसे पानी का कैसा बड़ा रिजर्वियर होता है, इस तरह ये ज्ञान का और अनुभव का बहुत बड़ा एक ये है, रिजर्वियर है। और ये ड्रीम्स है। हाँ, ड्रीम्स के अंदर से मतलब आप इस चीज़ों को पा सकते हैं। And we are slowly but surely learning the languages of dreams. अब दूसरा ये है कि आप शुरुआत में ड्रीम्स के जो है वो लैंग्वेज को पकड़ नहीं पाएँगे। ड्रीम्स के अंदर जो दिखाई देता है उसका आप इंटरप्रिटेशन नहीं कर पाओगे, इसको डिकोडिंग नहीं कर पाओगे, क्योंकि ऐसी बहुत सारी चीज़ है कि जो शुरू में होती है तो हमें पता नहीं चलता है कि ये क्या हो रहा है। पर धीरे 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 करके आप रोजाना इसकी प्रैक्टिस करते जाएँगे तो फिर आप उसकी जो लैंग्वेज है उसके अंदर जो हो रहा है वो उसको आप फिर समझ पाएँगे। देर कोडिंग एंड डेसिफरिंग, तो ये जो उसका उसके अंदर जो जैसे हम डिकोडिंग कैसा हम करते हैं यहाँ इम्पल्स के अंदर, इस तरह ये जो ड्रीम का है वो जो कोडिंग है उसका डिकोडिंग होना चाहिए और जो ये इस जो छुपी हुई चीज़ है वो प्रकट करनी है। So as to bring back this knowledge into everyday working life. तो हमारा जो ये जो ज्ञान हमें उसमें से प्राप्त किया है वो ज्ञान का फिर हमें हमारा जो नॉर्मल लाइफ है, हम दिन to day day to day जो ज़िंदगी जीते हैं उसके अंदर फिर इसका उपयोग करना है। It is our higher senses without the physical senses working. तो यहाँ एक हायर सेंस काम करती है, फिजिकल सेंसेस काम नहीं करती, ये पंच इंद्रिया काम नहीं करती है। ये कोई वहाँ ड्रीम्स के दौरान कोई हायर सेंस जो है वो काम कर रही है। It is thought in action. तो वहाँ क्या होता है, ये एस्ट्रल वर्ल्ड का ये ये वाक्य बहुत प्रसिद्ध है, पर ये एस्ट्रल वर्ल्ड का रिलेटेड है। थॉट इज एक्शन. वहाँ विचार आया और विचार और कार्य के अंदर एक गैप नहीं होता है। यहाँ हमेशा हमें फिजिकल वर्ल्ड के अंदर विचार और कार्य के अंदर गैप होता है। आप सोचते हैं और करते हैं। एस्ट्रल वर्ल्ड के अंदर जैसे सोचा और हो गया, तो यहाँ थॉट इज एक्शन. और ये बहुत बहुत फेमस सेंटेंस है और जगहों के ऊपर भी इसका यूज होता है। पर ये रिलेटेड एस्ट्रल वर्ल्ड से ये जानना चाहिए, फिजिकल वर्ल्ड में कभी भी ऐसा नहीं होगा कि थॉट इज एक्शन, वो एस्ट्रल वर्ल्ड में ही हो सकता है।
It is now this is combination of the sleeping brain, the dreaming mind and the aware eye. अब यहाँ एक कॉम्बिनेशन तीन चीज़ों का होता है कि एक ब्रेन जो है वो स्लीप में है, एक निद्रा के अंदर है, ड्रीमिंग माइंड, माइंड जो है माइंड के अंदर ड्रीम चल रहा है और मैं अवेयर हूँ, अवेयर आई, मैं अवेयर हूँ। That a dream journal if kept is authentic, that interpretation of signs and symbol is legitimate. अगर आप फिर उसकी एक जर्नल बनाते हैं, उसकी एक डायरी बनाते हैं और इसके अंदर ये सब ऑथेंटिकली आप ये लिखते हैं और बाद में अगर इसका इंटरप्रिटेशन करते हैं इसके साइन और सिंबल का, तो फिर वो आपको ये सब उचित होगा, वो तर्क संगत, तर्क संगत संगत।